नमस्कार, मैं हूं satyapal और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080। आज ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि और दिन रविवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 4 जून सन 2023। आइए सबसे पहले एक नजर डाल लेते दिन भर की सुर्खियों पर। कॉलेजों में दाखिले का इंतजार कर रहे स्टूडेंट्स के लिए बड़ी खबर, बताएंगे पूरी अपडेट। Haryana राजस्थान की अलग अलग मंडियों से ताजा भाव प्राप्त हुए हैं, बताएंगे पूरी खबर। Haryana सीईटी के लिए 5 जून से आवेदन दोबारा शुरू, 26 जून तक करें अप्लाई, 13,536 पदों पर होगी भर्ती। सीयूईटी पीजी 2023 का एडमिट कार्ड हुआ जारी, C U E T dot N T A dot N I C dot in से करें डाउनलोड, 5 से 12 जून तक है एग्जाम। ओडिशा ट्रेन हादसे पर दुनिया भर के नेताओं ने जताया शोक। पाकिस्तान के पीएम ने हादसे को दर्दनाक बताया। ट्रूडो बोले मुश्किल वक्त में भारत के साथ। और अब खबरें विस्तार से। Haryana में 2 जून को नौतपा का आखिरी दिन था और इस दिन भी तापमान सामान्य से कम रहा। इसी के साथ इस बार का नौतपा बिना गर्मी के समाप्त हो गया। मौसम विशेषज्ञों के मुताबिक रविवार से एक और पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होगा, जिससे 7 जून तक बारिश की संभावना बनी रहेगी। 4 जून से एक और पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने जा रहा है। इसे अरब सागर के ऊपर बेहद कम दबाव वाले क्षेत्र से नमी मिलेगी, जिससे ये काफी कारगर साबित होगा। इसके प्रभाव से प्रदेश में यानी Haryana में 4 से 7 जून के दौरान तेज हवाओं के साथ हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। इसका असर राज्य के पश्चिमी और दक्षिणी जिलों में ज्यादा पड़ने की संभावना है। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने करनाल के वार्ड नंबर 4 में उपस्थित लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि ऐसे सभी अवैध कॉलोनियों को वैध किया जाएगा जिनकी गलियां 3 मीटर से ज्यादा चौड़ी हैं और मुख्य रास्ते 6 मीटर से अधिक चौड़े हैं। इसके साथ साथ ऐसी सभी कॉलोनियों में मूलभूत सुविधाओं का खाका तैयार कर सभी सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाएंगी। उन्होंने कहा कि वे सत्ता में सेवा करने के लिए आए हैं और उनका मुख्य उद्देश्य लोगों को ज्यादा से ज्यादा सुगमता और सहूलियत देना है, ताकि लोगों को इधर उधर नहीं भटकना पड़े। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रॉपर्टी आईडी ठीक करवाने के लिए विशेष अभियान चलाने के निर्देश जारी किए गए हैं। प्रत्येक नगर परिषद और निगम कार्यालय में दो दो कर्मचारियों को प्रॉपर्टी आईडी ठीक करवाने के लिए विशेष तौर पर लगाने के निर्देश जारी कर दिए हैं, ताकि लोगों को इधर उधर न भटकना पड़े। यौन शोषण के आरोपों से घिरे भारतीय कुश्ती महासंघ यानी डब्ल्यूएफआई के पूर्व अध्यक्ष सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ 4 गवाह मिले हैं, इसलिए उनकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं। दिल्ली पुलिस को मामले में मिले 4 गवाह बृजभूषण पर लगे आरोपों की पुष्टि कर रहे हैं। इनमें एक Olympian, Commonwealth gold medalist, international referee और स्टेट लेवल कोच शामिल है। दिल्ली पुलिस 4 राज्यों Haryana, उत्तर प्रदेश, झारखंड और कर्नाटक में इसकी जांच कर रही है, जहां आरोप लगाए गए हैं। सूत्रों की माने तो आरोपों की पुष्टि करने वाले गवाह ओलंपियन और राष्ट्रमंडल स्वर्ण पदक विजेता दोनों महिला पहलवान है। सूत्रों के मुताबिक केंद्र पहलवानों की 5 मांगे मानने को तैयार है। इनमें लखनऊ से पटियाला तक महिला कुश्ती शिविर, आरोपी कोच को हटाना, डब्ल्यूएफआई का निलंबन व पहलवानों पर दर्ज दंगे के मुकदमे वापस लेना और महिला कुश्ती की कमान एक महिला को सौंपना शामिल है। हालांकि सरकार बृजभूषण की गिरफ्तारी और फेडरेशन से पूरी तरह बाहर करने की शर्त से सहमत नहीं है।
कॉलेजों में एडमिशन के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया में भाग लेने के लिए छात्र छात्राओं को अभी कुछ समय और इंतजार करना पड़ेगा। दरअसल डीएचई ने पत्र जारी कर कहा है कि केंद्रीकृत ऑनलाइन प्रवेश कार्यक्रम 2023-24 अगले आदेश तक स्थगित कर दिया गया है। गौरतलब है कि Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड और सीबीएसई द्वारा बारहवीं कक्षा के परिणाम घोषित करने के बाद कॉलेजों के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में दाखिले के लिए सत्र दो हजार तेईस चौबीस का शेड्यूल जारी किया गया था। कॉलेजों में दाखिले के लिए आवेदन पाँच जून यानी कल से ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू होने वाली थी, जो कि अब आगामी आदेशों तक रोक दी गई है। प्रवेश संबंधित नई तिथि की जानकारी मिलने पर विद्यार्थियों को सूचित कर दिया जाएगा। भाजपा ने मिशन 2024 की तैयारियां शुरू कर दी हैं। इसी के चलते हिसार में दूसरा पन्ना प्रमुख सम्मेलन होने जा रहा है। नलवा विधानसभा क्षेत्र के पन्ना प्रमुख सम्मेलन की तैयारियां पूरी हो गई हैं। आज यानी रविवार 4 जून को आयोजित होने वाली सम्मेलन में त्रिपुरा के पूर्व मुख्यमंत्री बिप्लब देव, पूर्व मंत्री एवं भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़, संगठन मंत्री रविंद्र राजू, शहरी स्थानीय निकाय मंत्री डॉक्टर कमल गुप्ता, सांसद ब्रजेंद्र सिंह, डॉक्टर डीपी वत्स, विनोद भयाना और मेयर गौतम सरदाना भाग लेने वाले हैं। वहीं डिप्टी स्पीकर रणबीर गंगवा ने बताया कि पार्टी संगठन को मजबूत करने के लिए इस तरह के सम्मेलन आयोजित किए जा रहे हैं। भाजपा ने हर विधानसभा में पन्ना प्रमुख की मीटिंग कराई है। पिछले महीने ही हिसार विधानसभा के पन्ना प्रमुख की मीटिंग हो चुकी है, लेकिन हिसार में यह दूसरी पन्ना प्रमुख मीटिंग यानी आज रविवार को होने जा रही है। केएमपी से कटरा तक बन रहा एक्सप्रेसवे हमारे लिए बड़ी सौगात साबित होगा। पहाड़ी क्षेत्रों के भ्रमण और माता वैष्णो देवी के दर्शन के लिए जाने वालों के लिए सफर बेहद आसान हो जाएगा। कटरा तक के सफर में करीब तीन घंटे के समय की बचत होने वाली है, यानी रोहतक से कटरा करीब सात घंटे में पहुंच पाएंगे। इस ग्रीनफील्ड रोड से प्रदेश के छह जिले जुड़ेंगे। Haryana और पंजाब के करीब चार सौ किलोमीटर में नेशनल व अति महत्वपूर्ण स्टेट हाईवे के इंटरचेंज पर इक्कीस टोल प्लाजा प्रस्तावित है। Haryana के एक सौ पैंतीस किलोमीटर में आठ तो वहीं पंजाब में दो सौ साठ किलोमीटर में तेरह टोल प्लाजा बनाए जाएंगे। केएमपी से कटरा तक यह छह सौ सत्तर किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे होगा, जो बहादुरगढ़ सोनीपत सीमा पर बसे गांव निरोठी के पास केएमपी से यह एक्सप्रेसवे शुरू होकर कटरा तक जाएगा। सोनीपत, रोहतक, गोहाना, जींद, करनाल वाया कैथल होकर पंजाब में खनौरी बॉर्डर में प्रवेश करेगा। इसे high speed access control corridor के रूप में विकसित किया जा रहा है। धीमी गति के वाहन वर्जित रहेंगे। मार्च दो हज़ार चौबीस तक Haryana के अंतर्गत इसका निर्माण कार्य पूरा हो जाएगा। Haryana director general of police यानी डीजीपी पीके अग्रवाल को डेढ़ महीने की एक्सटेंशन मिल गई है। अग्रवाल अब 15 अगस्त तक अपने इसी पद पर बने रहेंगे। नियम के मुताबिक वह 30 जून को सेवानिवृत्त हो जाएंगे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले ने उन्हें राहत प्रदान की है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक राज्य के डीजीपी का कार्यकाल कम से कम दो साल का होता है, भले ही उनकी सेवानिवृत्ति कभी भी हो जाए। उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के आईपीएस अधिकारी पीके अग्रवाल के सेवा विस्तार के साथ ही Haryana सरकार ने नए डीजीपी के चयन के लिए भी आठ वरिष्ठ आईपीएस अधिकारियों का पैनल तैयार किया है।
Haryana में हजारों शिक्षक लंबे समय से अपनी पसंद के स्कूलों में नियुक्ति मिलने का इंतजार कर रहे हैं। शिक्षा विभाग के द्वारा कर्मचारियों का बार बार टाला जा रहा है, लेकिन ऑनलाइन ट्रांसफर अब की बार पूरा होने की उम्मीद है। इससे कर्मचारियों यानी शिक्षकों में खासा उत्साह भी देखा जा रहा है। इसी बीच माध्यमिक शिक्षा विभाग ने एक बार फिर से सभी जिला शिक्षा अधिकारियों और जिला मौलिक शिक्षा अधिकारियों को सभी शिक्षकों और गैर शिक्षक कर्मचारियों का पूरा रिकॉर्ड प्रबंधन सूचना प्रणाली यानी एमआईएस पोर्टल पर अपडेट करने के निर्देश जारी किए हैं, जिससे शिक्षा विभाग में काम कर रहे शिक्षकों व गैर शिक्षकों का डेटा विभाग के पास होगा। शिक्षा विभाग की योजना ग्रीष्मकालीन अवकाश के दौरान ही शिक्षकों के ऑनलाइन स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू करने की है, ताकि स्कूल खुलने के बाद बच्चों को स्टाफ की कमी से नहीं जूझना पड़े। सरकारी और प्राइवेट बैंकों में खाता रखने वाले करोड़ों ग्राहकों को एक बड़ा झटका लगने वाला है। यदि आपका भी बैंक में खाता है तो आज की ये खबर आपके लिए काफी अहम होने वाली है। आईसीआईसीआई बैंक और पीएनबी बैंक की तरफ से एमसीएलआर रेट में इजाफा किया गया है। इन बैंकों में अकाउंट रखने वाले ग्राहकों को अब पहले से ज्यादा ईएमआई का भुगतान करना होगा। बता दें कि आईसीआईसीआई बैंक में कुछ टेन्योर के लिए ब्याज दरों में कटौती की गई है, तो वहीं पंजाब नेशनल बैंक यानी पीएनबी ने सभी टेन्योर के लिए अपने ब्याज दरों में इजाफा कर दिया है। एक जून से पंजाब नेशनल बैंक ने सभी अवधि की ब्याज दरों में इजाफा कर दिया है। Haryana के मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि प्रदेश सरकार हर परिवार का सर्वे करवाकर आंकड़ा जुटा रही है कि परिवार में कितने लोग रहते हैं, कितने लोग बेरोजगार हैं, घर में कितने बुजुर्ग हैं। सारा सर्वे कर विकास कार्यों को आगे बढ़ाया जाएगा और उसी की तरह योजनाएं सिरे से चढ़ाई जाएंगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में ट्रिपल पी यानी परिवार पहचान पत्र के माध्यम से साढ़े बारह लाख राशन कार्ड बनाए गए हैं। उन्होंने कहा कि जो राशन कार्ड वैध हैं और गलत तरीके से कटे हैं उनको दोबारा उसी श्रेणी में जोड़ा जाएगा। परिवार पहचान पत्र से लेकर राशन कार्ड कट जाने तक की सभी गलतियां ठीक की जाएंगी। जिन परिवारों की वार्षिक आय एक लाख अस्सी हजार रूपए से कम है, ऐसे परिवारों को भी योजना का लाभ उपलब्ध करवाना सुनिश्चित किया जाएगा ताकि उनके जीवन स्तर में सुधार लाया जा सके। मुख्यमंत्री ने बताया कि प्रदेश सरकार ने आयुष्मान भारत के साथ साथ चिरायु Haryana योजना को लागू किया है ताकि गरीब परिवारों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध करवाई जा सके। चौधरी रणबीर सिंह विश्वविद्यालय यानी सीआरएसयू जींद Haryana ने नियमित भर्ती के आधार पर सहायक प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर व प्रोफेसर सहित विभिन्न शिक्षण पदों की भर्ती के लिए नवीनतम अधिसूचना जारी की है। पात्र उम्मीदवार 9 जून से लेकर 30 जून 2023 तक ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। आयु सीमा 18 वर्ष से लेकर 50 वर्ष निर्धारित की गई है। कुल पोस्टों की बात करें तो तिरपन रहेंगी। सामान्य पुरुष दो हजार रूपए, सामान्य महिला के एक हजार रूपए फीस लगेगी। तो वहीं एस सी, बी सी ए व बी सी बी और ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच सौ रूपए फीस निर्धारित की गई है। फिजिकल हैंडीकैप के लिए शून्य फीस निर्धारित की गई है, यानी निःशुल्क रहेगा। Haryana व राजस्थान की अलग अलग मंडियों से कुछ फसलों के हमें ताजा भाव प्राप्त हुए हैं, जो कि इस प्रकार से हैं। सबसे पहले बात करते हैं Haryana मंडी की। Haryana की ऐलनाबाद मंडी की बात करें तो नरमा का भाव सात हजार एक सौ अस्सी रुपए से लेकर सात हजार दो सौ बीस रुपए प्रति क्विंटल रहा। तो वहीं सरसों का भाव तैंतालीस सौ रुपए से लेकर छियालीस सौ बहत्तर रुपए प्रति क्विंटल चल रहा है। चना का भाव चार हजार सात सौ से लेकर चार हजार आठ सौ ग्यारह, ग्वार का भाव ऐलनाबाद मंडी में चार हजार नौ सौ से लेकर पाँच हजार एक सौ अड़तीस रुपए, जौ का भाव सोलह सौ से लेकर सोलह सौ छियासठ रुपए और वहीं गेहूं का ताजा भाव इक्कीस सौ पचास से लेकर इक्कीस सौ पिचासी रुपए ऐलनाबाद की मंडी में ताजा भाव चल रहा है। सिरसा मंडी की बात करें तो नरमा का भाव सात हजार दो सौ पचास से सात हजार तीन सौ नौ रुपए प्रति क्विंटल, सरसों का भाव तैंतालीस सौ से पैंतालीस सौ छिहत्तर रुपए प्रति क्विंटल, ग्वार का ताजा भाव सिरसा मंडी में छियालीस सौ से लेकर पांच हजार एक सौ पिचासी रुपए प्रति क्विंटल और सिरसा मंडी में ही गेहूं का ताजा भाव इक्कीस सौ सत्तर रुपए से लेकर बाईस सौ रुपए प्रति क्विंटल चल रहा है। आदमपुर मंडी के भाव की बात करें तो नरमा का भाव सात हजार तीन सौ चालीस रुपए प्रति क्विंटल, आदमपुर मंडी में ग्वार का ताजा भाव पांच हजार एक सौ निन्यानवे और सरसों का ताजा भाव आदमपुर मंडी में चार हजार सात सौ चौसठ रुपए प्रति क्विंटल चल रहा है। राजस्थान मंडी की बात करें तो राजस्थान मंडी में श्री गंगानगर मंडी में गेहूं का ताजा भाव इक्कीस सौ तिहत्तर से बाईस सौ तिरासी रुपए प्रति क्विंटल, श्री गंगानगर मंडी में जौ का ताजा भाव सोलह सौ चालीस से सत्रह सौ अड़सठ रुपए प्रति क्विंटल, सरसों का ताजा भाव चार हजार दो सौ रुपए से लेकर चार हजार आठ सौ रुपए प्रति क्विंटल, चना का ताजा भाव श्री गंगानगर मंडी में चौवालीस सौ से अड़तालीस रुपए प्रति क्विंटल और ग्वार का ताजा भाव श्री गंगानगर मंडी में चार हजार आठ सौ पच्चीस रुपए से लेकर पांच हजार एक सौ सत्तानवे रुपए प्रति क्विंटल चल रहा है। Haryana में सरकारी नौकरी का सपना पूरा हो सकता है। Haryana स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से सीईटी ग्रुप डी भर्ती के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके लिए 5 जून यानी कल से आवेदन प्रक्रिया शुरू हो रही है। यह आवेदन प्रक्रिया तेरह हजार पाँच सौ छत्तीस पदों के लिए है। जो उम्मीदवार ग्रुप डी भर्ती में शामिल होना चाहते हैं वे Haryana सीईटी के लिए 5 जून 2023 से एप्लीकेशन फॉर्म भर सकेंगे। आवेदन पत्र भरने की आखिरी तारीख छब्बीस जून दो हजार तेईस तय की गई है। वे उम्मीदवार जो सीईटी ग्रुप डी के लिए पहले से ही आवेदन कर चुके हैं उन्हें फिर से यानी दोबारा से अप्लाई करने की आवश्यकता नहीं है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो उम्मीदवारों ने दसवीं परीक्षा पास की हुई होनी चाहिए। उनके पास हिंदी या संस्कृत एक विषय के तौर पर होना जरूरी भी है। एग्जाम पैटर्न की बात करें तो ग्रुप डी के लिए सीईटी में पिचहत्तर फीसदी प्रश्न general awareness, quantitative ability, English, Hindi और संबंधित विषयों से पूछे जाएंगे। इसके अलावा पच्चीस प्रतिशत प्रश्न इतिहास, करंट अफेयर्स, लिटरेचर, भूगोल, पर्यावरण और Haryana की संस्कृति विषयों से पूछे जाएंगे। ओडिशा के बालासोर में शुक्रवार शाम हुए रेल हादसे में दो सौ अट्ठासी लोगों की मौत हुई है, नौ सौ से ज्यादा लोग घायल हैं। ये संख्या बढ़ भी सकती है। जिस रूट पर हादसा हुआ वहां गाड़ियों के बीच टक्कर रोकने वाला एंटी कोलिजन सिस्टम या यूं कहें कि कवच मौजूद नहीं था। शनिवार देर रात तक रेल मंत्री या रेलवे मिनिस्ट्री ने हादसे की वजहों पर कुछ नहीं कहा है। मरने वालों के आंकड़ों के हिसाब से देखें तो ये देश का तीसरा सबसे बड़े रेल हादसा है। इससे पहले बीस अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को यूपी के फिरोजाबाद में हुए रेल हादसे में चार सौ लोगों ने अपनी जान गंवाई थी। वहीं बिहार में छह जून उन्नीस सौ इक्यासी को एक पैसेंजर ट्रेन बागमती नदी में गिर गई थी, जिसमें तीन सौ से ज्यादा लोगों की मौत हुई थी। उत्तर रेलवे ने शिक्षण संस्थानों के गर्मी के अवकाश और सनातन धर्म के अनुयायियों में माता वैष्णो देवी के प्रति आस्था को देखते हुए कटरा रूट पर तीन समर स्पेशल ट्रेनों का संचालन शुरू किया है। समर ट्रेनें नई दिल्ली से कटरा और उधमपुर के बीच शुरू हो चुकी है। इनमें वातानुकूलित शयनयान और सामान्य श्रेणी के डिब्बों वाली समर स्पेशल ट्रेन का मार्ग में पानीपत सहित विभिन्न मुख्य स्टेशनों पर ठहराव किया जाएगा। दिल्ली से कटरा व उधमपुर के बीच चलने वाली समर स्पेशल ट्रेन Haryana के सोनीपत, पानीपत, करनाल, कुरुक्षेत्र, अम्बाला कैंट से होते हुए पंजाब के लुधियाना, जालंधर कैंट, पठानकोट, जम्मू कश्मीर के जम्मू तवी तथा उधमपुर स्टेशन से होते हुए गुजरेगी। पानीपत स्टेशन पर दो मिनट का ठहराव निर्धारित किया गया है। कटरा के लिए समर स्पेशल ट्रेनों का संचालन जून के हर शुक्रवार और शनिवार को होगा, जबकि उधमपुर के लिए वीरवार को ट्रेन चलेगी। इन ट्रेनों में फिलहाल कंफर्म टिकट मिलने की पूरी उम्मीद है। रेलवे ने इन गाड़ियों के लिए काउंटर और ऑनलाइन दोनों तरह की बुकिंग आरंभ कर दी है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए Haryana का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार।